नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सचिन और आप देख रहे हैं एथिकल हैकिंग बिगिनर कोर्स। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले vulnerability scanners के। अब देखिए, जितने भी vulnerability scanners होते हैं इनका एक ही प्रिंसिपल होता है। इनके पास एक डेटाबेस होता है जिनमें नॉन वल्नरेबिलिटी का डेटा होता है। ये स्कैनर्स उस डेटाबेस का यूज़ करके हमें वल्नरेबिलिटी को आइडेंटिफाई करके देते हैं। इनमें से सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला एक स्कैनर है Nessus, जिसे आज हम डिस्कस करने वाले हैं। हम सबसे पहले Nessus की वेबसाइट पर चलते हैं। आप देख सकते हैं हमें Nessus की एक लिंक मिल रही है, इस लिंक को हम फॉलो करेंगे। आप देख पाएंगे Nessus एसेंशियल हमें मिल रहा है, जिससे हम 16 आईपी स्कैन कर सकते हैं। हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि जब हम प्रोफेशनल लाइफ में होते हैं तो हम इसका प्रोफेशनल वर्जन यूज़ करते हैं, लेकिन अभी डेमो पर्पज़ के लिए मैं आपको इसका एसेंशियल वर्जन बता रहा हूँ। इसे आपको रजिस्टर करना होगा, तो फर्स्ट नेम आप मेंशन कर दें। मैं एक फर्स्ट नेम दे रहा हूँ, लास्ट नेम आपको देना है एंड ईमेल एड्रेस आपको देना है। तो आप कोई भी ईमेल यूज़ कर सकते हैं, इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि आपको कॉर्पोरेट ईमेल की ज़रूरत पड़ेगी। आप रजिस्टर पे क्लिक कीजिएगा, आपको ये डाउनलोडिंग लिंक पर ले जाएगा, जहाँ से आप इसे डाउनलोड कर पाएंगे। आप देख सकते हैं Nessus के डाउनलोडिंग लिंक हमें मिली है, हम इसे डाउनलोड कर पाएंगे। आप देख पाएंगे Nessus के अलग अलग आपको पैकेजेस मिलेगा, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। आप इसे विंडोज़ में भी यूज़ कर सकते हैं, आप इसे लाइनक्स में भी यूज़ कर सकते हैं, आप इसे मैक में भी यूज़ कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पे काली लाइनक्स के लिए लेना है तो डेबियन 64 बिट आप ले लीजिएगा, राइट। तो स्पेशली इसने काली के लिए पैकेज आपको दिया होगा, आप चाहे तो डेबियन और काली लाइनक्स ले सकते हैं। तो इसमें हमें 64 बिट डेबियन पैकेज लेना है। आप इस लिंक को क्लिक कीजिएगा, ये डाउनलोडिंग स्टार्ट कर देगा। आप देख सकते हैं ये पैकेज का हमें लिंक मिला है, हम इसे ओके करते हैं। अब चलिए हम Nessus को इंस्टॉल करते हैं। तो इसके लिए आपको सिंपल सी कमांड देनी है dpkg -i और उसके बाद पैकेज का नाम आप दे दें और इंटर आप करेंगे तो ये पैकेज का इंस्टॉलेशन स्टार्ट कर देगा। आप देख सकते हैं Nessus इंस्टॉल कंप्लीट हो चुका है, बट हमें इसकी सर्विस को स्टार्ट करना होगा। इसके लिए आप इस कमांड को रन करिएगा, जिससे इसकी सर्विस स्टार्ट हो जाएगी। आपको एक कमांड रन करके देखना चाहिए, netstat -nltup, जिससे आपको ये पता चल जाएगा कि आपके काली से किस पोर्ट को लिसन किया जा रहा है। आप देख पाएंगे Nessus का पोर्ट अभी हमें अवेलेबल नहीं हुआ है। जैसे हम Nessus की सर्विस को स्टार्ट करेंगे, अब हमें एक पोर्ट अवेलेबल होना चाहिए। आप देख पाएंगे अभी भी हमें पोर्ट नहीं मिला है। तो आप एक काम और कर सकते हैं कि सिस्टम कंट्रोल कमांड का यूटिलाइज कर ले और इस सर्विस को रीस्टार्ट कर ले। तो कमांड हो जाएगी आपकी सिस्टम कंट्रोल रीस्टार्ट Nessus.
आप देखिएगा आपको Nessus का पोर्ट अवेलेबल हो जाएगा। डबल एट थ्री फोर पर ये रन करता है। आप काली के इस पोर्ट को यूटिलाइज कर सकते हैं Nessus को ऑपरेट करने के लिए। तो मेरे इस पीसी का जो आईपी है मैं उसको यूज़ कर रहा हूँ इस इंटरफेस को ओपन करने के लिए। तो आप देख सकते हैं आईपी one ninety two one sixty eight one dot two zero two है। अब मैं वेब ब्राउज़र पर आ रहा हूँ। मैंने अपने काली का आईपी दिया one ninety two one sixty eight two zero two colon. जैसा इसने हमें पोर्ट बताया था Nessus का, हम उस पोर्ट को यूज़ करने वाले हैं, इसको डबल एट थ्री फोर। आप देख सकते हैं यहाँ भी हमें कुछ ऐसा ही बताया गया था। आप इस पोर्ट को यूज़ कर सकते हैं, आपके जो भी पीसी का नेम है उसके साथ भी आप इसको यूटिलाइज कर सकते हैं। तो हमने इसे एंटर करा, आप देख पाएंगे इसने हमें एक एरर दिया है। आगे हमें एच टी टी पी एस लगाना होगा एंड इंटर आप कर दें। देखिए ये स्कैनर से ये H T T P S protocol पे रन करता है, ये आप हमेशा ध्यान रखिएगा। हम इसे एक्सेप्ट करेंगे। आप देख पाएंगे Nessus एसेंशियल हम अभी यूज़ करने वाले हैं। फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और ईमेल आपको देना है। आपको ये एक एक्टिवेशन कोड भेजेगा जिसे हम पेस्ट करेंगे। हम मेल चेक करते हैं क्या हमारे पास ये एक्टिवेशन कोड अवेलेबल हुआ या नहीं। आप देख सकते हैं मेरे पास एक मेल रिसीव हुआ है जिसमें इसका एक्टिवेशन कोड अवेलेबल है। हम इसको यूज़ करने वाले हैं। हम कोड को पेस्ट कर देंगे एंड कंटिन्यू करेंगे। आप देख सकते हैं ये आगे कंटिन्यू कर रहा है। अब यूज़र नेम हमें देना है, मैंने यूज़र नेम दे दिया एडमिन और इसका पासवर्ड भी अभी के लिए मैं दे रहा हूँ एडमिन। तो आप जब इसे प्रोफेशनल लाइफ में यूज़ करेंगे तब आप ये गलती ना करें। मैं आपको टेस्टिंग पर्पस बता रहा हूँ, इसलिए मैंने एडमिन एडमिन दे दिया, राइट। तो हमेशा हमें स्कैनर्स के जो पासवर्ड है वो कॉम्प्लेक्स होना चाहिए। अब ये थोड़ा सा समय लेगा क्योंकि ये प्लगइन्स को डाउनलोड करेगा और उसके बाद फिर हम इसे यूज़ कर पाएंगे। आप देख सकते हैं Nessus इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है। अब हम ज़रा इसे यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले इसने हमें एक मैसेज दिया है, वेलकम टू Nessus एसेंशियल्स। इसके बाद इसने हमें बताया कि आप टारगेट डायरेक्ट डिफाइन कर सकते हैं। अभी हम इसे क्लोज करते हैं, मैनुअल इसे आगे यूज़ करेंगे। आप देख सकते हैं ये Nessus का वेब इंटरफेस है जिसे हम यूटिलाइज़ करने वाले हैं। आपको सबसे पहले इसके व्हाट्स नाउ में जाना होगा। आप देख पाएंगे कि Nessus में नया क्या आया, क्या नई चीज़ें इसने हमें दी है इस वर्जन के अंदर। तो पूरा डेटा आपको इस वेबसाइट पर मिल जाएगा। Nessus के कितने वर्जन्स थे, उसमें क्या क्या चेंजेस था, वो आप पूरा देख पाएंगे। आगे हम चलते, सबसे पहले हम आते हैं एडमिन के अंदर यहाँ से हम जाएंगे माय अकाउंट। माय अकाउंट के अंदर आप ईमेल सेट कर सकते हैं, आप चाहे तो पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। इसी तरह से इसकी एपीआई की आप जनरेट करके यूटिलाइज कर सकते हैं। आगे हम चलते अबाउट पर आप आइए तो Nessus का वर्जन आप देख पाएंगे। इसके अलावा आप देख पाएंगे कि हम 16 टारगेट होस्ट को यूज़ कर पाएंगे क्योंकि हम इसका एसेंशियल्स वर्जन यूज़ कर रहे हैं। इसमें हमें केवल और केवल 16 आईपी स्कैन करने की परमिशन है। इसी तरह से अपडेट आप देख सकते हैं, लेटेस्ट अपडेट अभी इसको हम यूटिलाइज़ कर रहे हैं। प्लगइन सेट आप देख सकते हैं, एक्टिवेशन कोड आप देख सकते हैं, लाइसेंस आप देख सकते हैं, सॉफ्टवेयर अपडेट आप देख सकते हैं। आप चाहे तो इसे शेड्यूल कर सकते हैं कि आप इसे कब कब अपडेट करना चाहते हैं। माय ओपिनियन कि आप इसे डेली पर ही सेट करें क्योंकि हर रोज़ अपडेट होगा तो हमारा स्कैनर अच्छे से नई वल्नरेबिलिटीज़ को भी स्कैन कर पाएगा। मास्टर पासवर्ड सेट करना है वो भी किया जा सकता है। एडवांस पे हम आते हैं तो आप यहाँ से इंटरफेस की सेटिंग देख सकते हैं, उसके अलावा स्कैनर की सेटिंग देख सकते हैं। बाकी डिटेल इसने हमें दी है, आप इनको भी यूटिलाइज़ कर सकते हैं। यदि आप अपने नेटवर्क के अंदर प्रॉक्सी यूज़ कर रहे हैं तो आप उसको भी सेट कर सकते हैं। फिलहाल मेरे नेटवर्क में प्रॉक्सी नहीं है, हम इसे यूज़ नहीं करने वाले। S M T P server, S M T P server it means की जब Nessus स्कैनिंग कंप्लीट कर देगा तो ये रिपोर्ट बाय मेल हमें सेंड कर देगा। तो उसके लिए हमें S M T P server की सेटिंग इसमें देनी होती है। आप चाहे तो इसको भी यूटिलाइज़ कर सकते हैं। आप सी ए सर्टिफिकेट इसमें इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसे अभी आप सर्टिफिकेट देख पाएंगे तो ये हमें एक एरर दे रहा है। आप चाहते हैं कि आपका खुद का सर्टिफिकेट यदि आपने परचेस करा है एस एस एल सर्टिफिकेट तो उसको आप यूज़ कर सकते हैं। पासवर्ड मैनेजर से आप इसको डिफाइन कर सकते हैं कि आपका पासवर्ड कैसा होना चाहिए, तो आप यूज़ कर पाएंगे इसे। स्कैनर का हेल्थ आप देख सकते हैं, ये कितना एम बी इसने डाउनलोड करा है, कितना यूज़ हो रहा है, सी पी यू कितना यूजेस हो रहा है। अभी हमने इसे यूज़ नहीं करा है तो अभी कुछ अपडेशन नहीं है। नोटिफिकेशन में ये आपको डिटेल दे देगा। देन उसके बाद माय अकाउंट अगेन हम उसी विंडो पर वापस आ गए। अब हम आते हैं स्कैनर पर। तो स्कैनर पर सबसे पहले हम एक न्यू स्कैन परफॉर्म करने वाले हैं। इसने अलग अलग टाइप के हमें नंबर ऑफ टेम्पलेट दिए जिनको हम यूटिलाइज कर सकते हैं। आप बेसिक नेटवर्क स्कैन यूज़ कर सकते हैं, एडवांस स्कैन यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा डायनेमिक स्कैन यूज़ कर सकते हैं, मालवेयर स्कैन यूज़ कर सकते हैं। कुछ इसने हमें टेम्पलेट ज़रूर दिया लेकिन हम ये यूटिलाइज नहीं कर पाएंगे क्योंकि ये अपग्रेड होने के बाद हम यूज़ कर पाएंगे। तो फिलहाल मैं अभी ले रहा हूँ बेसिक नेटवर्क स्कैन। जिस आईपी को मैं स्कैन करने वाला हूँ उसका मुझे यहाँ आईपी देना होगा। तो आप चाहे तो सबसे पहले नेम डिफाइन कर दे, तो मैं नेम दे देता हूँ इसको एम एस एफ टू। ये मेटास्प्लॉइटेबल मशीन जो मेरी थी उसे मैं स्कैन कर रहा हूँ। स्कैन आप फोल्डर बना सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो अभी माई स्कैन के अंदर ही हम इसे प्लेस करते। इसके बाद आप आईपी मेंशन कर दे तो one ninety two one sixty eight one dot two zero three I P है उसका, आप चाहे तो देख सकते हैं।
जैसा कि आप देख सकते हैं मेरी जो मशीन है उसका आईपी मैंने यहाँ मेंशन करा है। एनमैप से जो हमें नंबर ऑफ आईपी मिले थे उनको हम यहाँ यूटिलाइज़ कर सकते हैं। एक फ़ाइल की तरह आप उसे ऐड कर दीजिए, तो जो भी एनमैप में लाइव होस्ट आपने निकाले थे वो सारे आप दे सकते हैं। आप चाहे तो मल्टीपल आईपी भी दे सकते हैं, जैसे इसने एग्जांपल में हमें दिया है। हम अभी सिंगल आईपी दे रहे हैं इसे। इसके बाद हम आते हैं शेड्यूल पर। अब देखिए एक बार स्कैनिंग करने से काम नहीं होता है, इसे हमें डे टू डे स्कैन करना होता है। हो सकता है कि आज जो सर्विस हम यूज़ कर रहे हैं वो वर्नेबल नहीं है आज की डेट पर, बट आगे जाके उसमें कोई वर्नेबिलिटी निकाली जा सकती है। तो स्कैनर हमेशा अपने आप को अपडेट करता है, हमें भी स्कैनिंग डे टू डे करना होता है। तो आप शेड्यूल कर सकते हैं कि आप इसे इनेबल कर लें कि आप कब कब इसे स्कैन करना चाहते हैं, उसके अकॉर्डिंग आप शेड्यूल कर दें। उसके बाद नोटिफिकेशन ये बाय मेल हमें सेंड कर देगा। अभी एस एम टी पी की सर्विस हमने कॉन्फ़िगर नहीं करी है तो अभी तो नहीं करेगा। डिस्कवर पर हम आते हैं तो हमें कॉमन पोर्ट स्कैन करना है या सारे पोर्ट स्कैन करना है। हम चाहते हैं स्कैन ऑल पोर्ट्स, तो ये सारे पोर्ट स्कैन करेगा। पोर्ट की रेंज आप देख सकते हैं। ये पिंग करने के लिए टीसीपी और आर्प और आईसीएमपी तीनों को ही यूज़ करेगा। देन उसके बाद आगे हम चलते असेसमेंट में आते तो यहाँ से आप डिफाइन कर सकते हैं किस तरह का क्या स्कैनिंग आपको यूज़ करना है। Scan for non web vulnerabilities, यदि आप वेब की वर्नेबिलिटीज यूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए आप इसको ले सकते हैं। मैं अभी इसे डिफ़ॉल्ट रख रहा हूँ। उसके अलावा हम आगे चलते हैं रिपोर्टिंग, तो ये हमें रिपोर्टिंग के अकॉर्डिंग देगा, तो आप चाहे तो इसको भी कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। आगे आते हैं एडवांस पर हम स्कैन टाइप, तो यहाँ से आप स्कैन लो बैंडविड्थ लिंक या फिर डिफ़ॉल्ट आप ले सकते हैं। तो आप एडवांस के अंदर स्कैन टाइप्स को डिफाइन कर सकते हैं। आगे हम चलते हैं, आप चाहे तो जो टारगेट होस्ट है आपका उसका आप यूजर नेम और पासवर्ड डिफाइन कर सकते हैं यदि आप चाहे तो, जिससे ये लॉगिन करके और बेटर वे में स्कैन करने की कोशिश करता है। जब आप you can say penetration testing के लिए जाते हैं तो आपको टारगेट होस्ट का मे भी आईडी पासवर्ड दिया जा सकता है, तो आप उसको यहाँ यूटिलाइज कर सकते हैं। प्लगइन्स कौन से आपको यूज़ करना है कौन से नहीं करना है वो आप यहाँ से डिफाइन कर सकते हैं। फिलहाल हम सारे यूज़ करने वाले, तो अभी मैं इसे सेव कर रहा हूँ और हम इसे स्कैन करके देखते हैं। यहाँ से हमने स्कैनिंग लॉन्च करा है, आप देख पाएंगे स्कैनिंग स्टार्ट हो चुकी है। ये सारी चीज़ें हमें डिटेल में बताएगा कि क्या सर्विस उसमें वर्नेबल है, क्या उसके अंदर अपडेशन करने की ज़रूरत है, ये सारी चीज़ें हमें देगा। वर्नेबिलिटी भी हमें बताएगा, उसका एक्सप्लॉइट भी बताएगा और उसे किस तरह से फिक्स करना है वो भी हमें बताएगा। ये थोड़ा सा समय लेगा, जैसे ये कंप्लीट होता है फिर हम आगे कंटिन्यू करेंगे।
आप देख सकते हैं Nessus ने स्कैनिंग कंप्लीट कर दिया है। जैसा मैंने पहला स्कैन किया था, इसके अलावा दो और मैंने स्कैन करे। मेरे पास एक XP service pack 2 machine था, उसको भी मैंने स्कैन करा है, और जो एनमैप के लिए हमने विंडोज़ 7 यूटिलाइज़ करा था उसे भी मैंने स्कैन करा है। ये दोनों ही outdated you can say open system है जिसे मैंने स्कैन करा है। अब कई बार क्या होता है कि कंपनीज में पुराने ओएस भी यूज़ होते हैं तो हमें उनको भी स्कैन करना होता है। पहली चीज़ तो ये आउटडेटेड है और इसका माइक्रोसॉफ्ट ने सपोर्ट भी बंद कर दिया है। हम कंपनी को डायरेक्टली ये रिकमेंडेड कर देते हैं कि आप इसे यूज़ ना करें, फिर भी यदि कंपनी यूज़ कर रही है तो आप उसे स्कैन करके देख सकते हैं। और ये वनरेबल ओएस है दोनों, राइट। तो कंपनी इसे यूज़ ना करे तो ज़्यादा बेटर होता है, राइट। तो मैं आपको पहला रिजल्ट बता रहा हूँ। आप देख पाएंगे होस्ट जिसका आईपी हमने दिया था उसका आउटपुट इसने हमें दिया है। इसने बताया 8 वल्नरेबिलिटी क्रिटिकल है, उसके बाद 6 करीबन हाई है, फिर 28 करीबन मीडियम है, फिर उसके बाद लो आप देख सकते हैं और इन्फॉर्मेटिक आप देख सकते हैं। तो वल्नरेबिलिटी 71 हमें मिली है, ये आपको पूरा आउटपुट दे रहा है। तो इसे ग्रुप में नहीं देखना है आपको तो डिसेबल ग्रुपिंग कर सकते हैं, जिससे आप इसे प्रॉपर देख पाएंगे। तो आप देख सकते हैं ये आपके नंबर ऑफ जो 8 वल्नरेबिलिटी थी क्रिटिकल, इसने हमें ला कर दिया है। आप सबसे पहले इसे आप देख लीजिए, जो डेबियन इसके अंदर यूज़ हो रहा है। उसके बाद इसने बताया कि एसएसएल चेक करने के बाद ये वर्नेबल मिला है, उसकी सेविलिटी स्कोर आप देख सकते हैं। देन उसके अलावा आप बाकी डिटेल भी देख सकते हैं और इसका सीवीई जो असाइन हुआ उसकी भी इसने डिटेल हमें दी है। हम इन सीवीई के थ्रू इसकी और मच मोर डिटेल निकाल सकते हैं कि इस वल्नरेबिलिटी को हम एक्सप्लॉइट किस तरह से कर सकते हैं। आप देख पाएंगे ये एनवीडी वेबसाइट पर हमें लेकर आया है। तो नेशनल वल्नरेबिलिटी डेटाबेस है, इसमें इसने हमें बताया कि इसकी सेविलिटी क्या है, इसका सॉल्यूशन क्या है और बाकी डिटेल भी आप देख पाएंगे। और इसका कहीं ना कहीं हमें एक्सप्लॉइट कोड भी मिलेगा जिसको हम यूटिलाइज करके इसको एक्सप्लॉइट भी कर सकते हैं। इसी तरह से हम सेकंड वन पर चलते हैं। तो यहाँ बाइंड शेल बैकडोर इस पर डिटेक्शन हुआ है। तो बैकडोर आप देख सकते हैं इसने पर्टिकुलर कमांड को रन करके हमें आउटपुट दिया है। तो इसने आईडी कमांड को यूटिलाइज करा है और रूट से लॉगिन करा है बैकग्राउंड में, जो कि आप देख पा रहे हैं। तो यहाँ भी इसने हमें इसका सीवीई डिटेल दिया है। इसका जो सीवीई आप देख पाएंगे इस बेस स्कोर 10.0 इसने हमें बताया है। इसी तरह से बाकी भी आप देख पाएंगे। तो हर एक वल्नरेबिलिटी को इसने हमें बताया, मैं हर एक पर आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकता हूँ, तो आप खुद इसे स्कैन करें और इसके रिजल्ट को एनालाइज करें। इसने दो चीज़ें हमें बताई है जो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह से हिस्ट्री आप देख सकते हैं कितनी बार हमने स्कैन किया है। अब हम दूसरे मशीन पर आते हैं, इसको XP service pack 2।
इसमें आप देख पाएंगे हमें 38 वल्नरेबिलिटीज़ मिली है। हम इसे अनग्रुपिंग करते हैं तो ऑलरेडी अनग्रुपिंग है, तो जिसमें आप देख पाएंगे इसने हमें बताया कि छः क्रिटिकल वल्नरेबिलिटी है, तो छः क्रिटिकल वल्नरेबिलिटी आप देख सकते हैं। इसमें हमें M S zero eight zero six seven vulnerability मिल रही है। ये एस एम बी की वल्नरेबिलिटी है, आप इसका पोर्ट भी देख सकते हैं, फोर फोर फाइव पे ये वल्नरेबिलिटी रनिंग में है। और इसके अलावा भी इसने हमें डिटेल दिया है। इसने सबसे पहले हमें बताया कि unsupported installation detection, it means ऐसा ओएस आप यूज़ कर रहे हैं जिसका सपोर्ट बंद हो चुका है, तो इसने हमें उसकी डिटेल हमें ला कर दी है, आप उसको भी देख सकते हैं। तो इसी तरह से ये पूरा आउटपुट आप एनालाइज कर सकते हैं। तीसरी मशीन पर मैं आ रहा हूँ, इसको विंडोज सेवन, इसका भी आप देख पाएंगे अनसपोर्टेड विंडोज़ ओएस डिटेक्शन, तो जो कि आप देख सकते हैं इसका भी माइक्रोसॉफ्ट ने सपोर्ट बंद कर दिया विंडोज़ सेवन का और उसकी डिटेल इसने मिला कर दी। इसी तरह से जो नंबर ऑफ रिजल्ट हमें मिले, हम इसका एक पीडीएफ फाइल बना के सेव कर सकते हैं। तो आप रिपोर्ट पर जाइए, यहाँ से तीन फॉर्मेट हमें मिल रहा है, हम पीडीएफ में इसे रख लेते हैं। तो अब देखिए जो भी आपने स्कैनिंग करा है इसका आप समरी रख सकते हैं या कस्टम करके अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, आपको क्या क्या चीज़ें चाहिए। हम जनरेट रिपोर्ट करते, ये एक पीडीएफ फाइल बनाकर हमें दे देगा। अब जो भी आप स्कैन करते हैं इसकी रिपोर्ट आपके पास होना ज़रूरी है, क्योंकि जब हम आगे penetration testing करते हैं तब ये रिपोर्ट हमारे लिए यूज़फुल होती है। इसी से हमें पता चलता है कि किस वल्नरेबिलिटी को हम एक्सप्लॉइट कर पाएंगे, किसको नहीं कर पाएंगे। तो आप रिपोर्ट देख सकते हैं, इसने प्रॉपर वे में हमें पूरी तरह से रिपोर्ट बना कर दिया है, जिसमें हर एक चीज़ इसने एक्सप्लेन किया है, जैसा आप देख पा रहे हैं। आगे हम चलते हैं। इसी तरह से हम एक्सपी सर्विस पैक टू पर आते हैं, इसका भी रिपोर्ट आप जनरेट कर सकते हैं। आप चाहे तो इसे एक्सपोर्ट करके किसी और Nessus के अंदर इसको यूटिलाइज कर सकते हैं, तो डिपेंड करता है आपकी रिक्वायरमेंट पर। ये एक Nessus का ओवरव्यू मैंने आपको बताया है कि किस तरह से आप Nessus को यूटिलाइज कर सकते हैं। आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें। आप यदि मेरे चैनल पर पहली बार आए तो आप इसे प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो में इतना ही। Thank you.